राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को वैशाख मास की ढेरों शुभकामनाएं। वैशाख मास में केले के पेड़ को सींचने का बहुत पुण्य फल प्राप्त होता है। अगर आप वैशाख मास का स्नान और व्रत कर रहे हैं और आप अगर गुरुवार का व्रत करते हैं तो आपको वैशाख मास में केले के पेड़ को सींचने की व्रत कथाएं भी सुननी चाहिए। इससे संपूर्ण वैशाख मास का फल प्राप्त होगा। आइए अब हम वैशाख मास में केले के पेड़ को सींचने की व्रत कथाएं सुनते हैं। गुरुवार की कहानी। एक बार एक गांव में एक ननद भौजाई रहती थी। तब एक बार ननद अपने मायके में आई हुई थी तो वह पनघट पर पानी भरने गई। तो वहां उसने देखा कि गांव की कुछ औरतें केले के पेड़ की पूजा कर रही थी और कथा कहानियां सुन रही थी। तो ननद ने गांव की औरतों से पूछा कि आप यह क्या कर रहे हो, ऐसा करने से क्या फल मिलता है? तब गांव की औरतें बोली कि बेटी, हम सबने आज गुरुवार का व्रत रखा है, इसलिए हम केले के पेड़ की पूजा कर रहे हैं और बृहस्पति भगवान और माता लक्ष्मी का पूजन कर रहे हैं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है, निसंतानों को संतान सुख मिलता है, घर में धन धान्य के भंडार भरते हैं, बिछड़ों का मिलन होता है, कुंवारे लड़के लड़कियों का शीघ्र विवाह होता है। तब ननद बोली कि मुझे भी इस व्रत की पूरी विधि बताओ, मैं भी यह व्रत करना चाहती हूँ, मेरे भी कोई संतान नहीं है, इस व्रत को करने से मुझे भी संतान सुख की प्राप्ति होगी। तब उन औरतों में से एक औरत बोली कि बेटी जरूर करो, इस व्रत को करने से तुम्हें संतान सुख जरूर मिलेगा। बेटी गुरुवार के व्रत के दिन पीला खाते हैं, पीला ही पहनते हैं, चने की दाल का बना हुआ भोजन खाते हैं, पीले पुष्पों से भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, पीले पुष्प और पीले चंदन से बृहस्पति भगवान की पूजा करते हैं, केले की पेड़ की पूजा करते हैं, ग्यारह या इक्कीस गुरुवार के व्रत का संकल्प लेते हैं। जब मनोकामना पूरी हो जाए तो व्रत का उद्यापन करते हैं। इस तरह बेटी उद्यापन करने के बाद ही व्रत का फल मिलता है। इस तरह ननद ने वहीं बैठकर उस दिन बृहस्पति भगवान की कहानी सुनी, चने की दाल और गुड़ का प्रसाद लिया और पानी भरकर घर आई। तब भाभी अपनी ननद से बोली कि भाई साहब, आज आपको पनघट से पानी लेकर आने में बहुत देर लग गई। तब ननद अपनी भाभी से बोली कि भाभी, पनघट पर बहुत सी औरतें बृहस्पतिवार के व्रत की कहानी सुन रही थी, केले के पेड़ की पूजा कर रही थी। भाभी, मैंने भी वहीं बैठकर बृहस्पति भगवान की पूजा करी, केले के पेड़ की पूजा करी और व्रत करने का संकल्प लिया। भाभी, वे गांव की औरतें कह रही थी कि बृहस्पतिवार का व्रत करने से घर में अन्न धन के भंडार भरते हैं।
संतानहीनों को संतान सुख मिलता है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, बिछड़ों का मिलन होता है। इसलिए भाभी मैंने भी यह व्रत करने का संकल्प लिया, मेरे भी कोई संतान नहीं है। तब भाभी बोली कि बाईसा मैं भी यह व्रत करूंगी, आपके भाई को भी शहर में कमाने गए हुए छह महीने हो गए हैं, कोई चिट्ठी संदेश अभी तक नहीं आया, पता नहीं उन्हें नौकरी मिली भी है या नहीं। तब दोनों ननद भाभी ने उसी दिन से व्रत का संकल्प लिया, कहानी सुनी, केले के पेड़ की पूजा करी। पूजा करने के बाद ननद अपनी भाभी से बोली कि भाभी मुझे आज ही ससुराल जाना होगा। गांव की औरतें कह रही थी कि व्रत में खुद के घर का ही भोजन खाना चाहिए, नहीं तो व्रत का फल नहीं मिलता। तो भाभी तुमने भी भाई के लिए व्रत रखा है, इसलिए आप बुरा मत मानना। उसके बाद ननद वापस अपने घर चली गई। भगवान बृहस्पति देव हम दोनों ननद भाभी की मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। इस तरह ननद ससुराल वापस आ गई और वे दोनों व्रत करने लगी। ग्यारह गुरुवार के व्रत करते ही ननद को गर्भ ठहर गया। उधर भाभी के पास भी चिट्ठी आ गई जिसमें लिखा था कि मुझे बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है, मैं बहुत जल्दी बहुत सा धन कमा कर के लौट आऊँगा। दोनों ननद भाभी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। इक्कीसवें गुरुवार को भाई घर आ गया। वह बहुत सारा धन कमा कर के लाया था। उसने आते ही अपनी पत्नी से पूछा कि मेरी बहन कैसी है? तो पत्नी ने कहा कि तुम्हारी बहन बहुत खुश है और वह पेट से है, उसे भी बच्चा होने वाला है। तो पति ने कहा कि कल मैं अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल जाऊंगा। तो पत्नी ने कहा कि जरूर जाना, तुम तुम्हारी बहन गर्भवती है तो तुम उसके लिए घी, बादाम, गिरी आदि ले जाना और बच्चे के लिए गर्म कपड़े ले जाना। दूसरे दिन पति सारा सामान लेकर अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल उसके गांव की ओर चल दिया। चलते चलते वह एक जंगल में पहुंचा। तभी रास्ते में एक शेर मिला। शेर ने भाई से कहा कि अरे मैं तुझे खाऊंगा। तो भाई ने कहा कि मैं अपनी बहन से मिलने जा रहा हूँ, मेरी बहन गर्भवती है, जब मैं उससे मिलकर वापस लौटूं तो आप मुझे खा जाना, मेरी बहन को यह सामान भी पकड़ाना है। शेर बोला कि मुझे मनुष्य जाति पर विश्वास नहीं है। तो भाई बोला कि अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो तो तुम भी मेरे साथ चल सकते हो। तो शेर बोला कि यही ठीक रहेगा। उसके बाद शेर ने एक नाग का रूप बनाया और भाई के थैले में जाकर के बैठ गया।
इस तरह शेर नाग का रूप लेकर भाई के थैले में बैठ गया। भाई बहन के घर की ओर चल दिया। उसके बाद भाई बहन के घर पहुंचा। बहन अपने भाई को देखकर बहुत खुश हुई। वह अपने भाई के लिए घी के चावल, पूड़ी, सब्जी बनाई और भाई को भोजन कराया। भोजन करने के बाद भाई अपनी बहन से बोला कि बहन, अब मुझे वापस घर जाना है। बहन ने कहा कि भाई अभी तो आया और अभी चला जाएगा, अभी तो तेरे जीजाजी भी नहीं आए, तू अपने जीजाजी से मिलकर के जाना। तो भाई ने कहा कि नहीं बहन, मैंने किसी को वचन दिया है, इसलिए मुझे आज वापस जाना ही होगा। भाई को तो खुद की मौत दिखाई दे रही थी। तब बहन बोली कि भाई, भाभी ने मेरे लिए थैले में क्या-क्या सामान भेजा है वो तो तुम मुझे देते जाओ, क्या तुम सामान भी वापस ले जाओगे? भाई तो हड़बड़ी में सब भूल गया, उसे समझ ही नहीं आया कि क्या करूं। कि तभी बहन ने भाई के हाथ से थैला छीन लिया। बहन थैले में से सामान निकालने लगी। थैले में से घी, बादाम, गिरी, अजवाइन, सौंठ और बच्चे के गर्म कपड़े निकले और अंत में एक जेवर का डब्बा निकला। बहन ने जेवर का डब्बा खोल कर के देखा तो उसमें से सोने का बहुत सुंदर हार निकला। बहन अपने भाई से बोली कि भाई, यह सोने का हार क्या तू मेरे लिए शहर से लेकर आया? बहुत ही सुंदर हार है। भाई के हाथ पैर कांप रहे थे, जुबान लड़खड़ा रही थी। थैला पूरा खाली हो गया लेकिन सांप नहीं निकला। भाई सोचने लगा कि सांप कहाँ गया। फिर बहन ने कहा कि ले भाई तेरा थैला, अब तू जा। तब भाई अपनी बहन से बोला कि बहन, तू सच कह रही थी, एक रात मुझे रुकना चाहिए और जीजाजी से भी तो मिलना है, मैं कौन सा रोज रोज आता हूँ। तब बहन बोली कि लेकिन तूने तो किसी को वचन दिया है, अब तेरे उस वचन का क्या होगा? भाई ने कहा कि कोई बात नहीं बहन, वचन तो दिया था लेकिन मैं कौन सा रोज रोज आता हूँ, जीजाजी से मिलने के बाद ही घर जाऊँगा। इस तरह भाई बहन के घर ही रुक गया। अब भाई अपनी बहन के पूरे घर में इधर उधर घूमकर सांप को ढूंढने लगा, लेकिन उसे सांप कहीं नहीं मिला। रात्रि में जीजाजी घर आए, सबने मिलकर भोजन खाया और खूब बातें करी। इसके बाद रात्रि में सभी सो गए। अर्धरात्रि को बृहस्पति भगवान ने भाई को दर्शन दिए और कहा कि हे भक्त, मैं तेरी परीक्षा ले रहा था कि तू मरने से डरता है या नहीं। हे वत्स, वह शेर और वह सांप भी मैं ही था। सांप की जगह सोने का हार भी मैंने ही रखा था। दूसरे दिन भाई जब सोकर उठा तो उसने अपने स्वप्न वाली बात अपनी बहन को बताई और साथ ही रास्ते में घटित घटना भी सुनाई। तब बहन अपने भाई से बोली कि हे भाई, बृहस्पति भगवान के व्रत का चमत्कार तो हमने तो पहले ही देख लिया था और आज तुझे भी दिखाई दे गया।
हे बृहस्पति भगवान, जैसा सुख आपने बहन को और भाई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। गुरुवार की vrat katha. एक बार एक नगर में एक सेठ सेठानी अपने दो बेटा बहुओं और दो बेटियों के साथ रहते थे। सभी का विवाह हो चुका था। सेठ सेठानी और उनके परिवार के सभी लोग बड़े ही धार्मिक विचारों के थे। सभी दया भाव वाले, दूसरों की सेवा में तत्पर रहने वाले थे। सेठ सेठानी हर गुरुवार का व्रत करते थे और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करते थे। घर में धन दौलत की कोई कमी नहीं थी। सेठ सेठानी और उसके बेटा बहू खूब दान पुण्य करते थे। सेठ जी आए दिन भजन कीर्तन भंडारे करवाते रहते थे। भागवत कथा, राम कथा, सुंदरकांड का पाठ करवाते, साधु संतों की सेवा, गायों को हरा चारा डालना, कुएं तालाब बावड़ी खुदवाना, गरीबों के लिए अनाथ आश्रम खुलवाना, गरीब लड़कियों की शादी करवाना, वृद्धाश्रम खुलवाना, वृद्धों की मदद करना, प्याऊ खुलवाना, ऐसे सभी कार्य सेठ सेठानी करते रहते थे। माता लक्ष्मी की उस परिवार पर असीम अनुकंपा थी। एक दिन सेठ सेठानी ने अपने दोनों बहुओं को भी गुरुवार का व्रत झिलवा दिया। अब दोनों बहुएं भी बड़े ही श्रद्धा भाव से और ईमानदारी से गुरुवार का व्रत करने लगे। परंतु लक्ष्मी जी तो चंचल होती है, कभी किसी के पास हमेशा नहीं रहती, आज इसके घर तो कल उसके घर। तब एक बार की बात है, सेठ जी ने स्वप्न में देखा कि एक सुर्ख लाल जोड़े में एक महिला उनके घर से जा रही है। तब सेठ जी ने स्वप्न में ही पूछा कि आप कौन हैं और मेरे घर कब आई और अब आप वापस क्यों जा रही हैं? तब वह देवी बोली कि हे भक्त, मैं तो माता लक्ष्मी हूँ, अब मैं तेरा घर छोड़कर जा रही हूँ। सेठ जी ने पूछा कि हे माता लक्ष्मी, मुझसे या मेरे परिवार से कोई भूल हो गई है जो आप रुष्ट होकर जा रही हैं? तो माता लक्ष्मी बोली कि नहीं भक्त, नहीं भक्त, तुमसे और तुम्हारे परिवार से कोई भूल नहीं हुई, परंतु मैं तो स्वभाव से ही चंचल हूँ। मुझे तुम्हारे घर में रहते हुए कई बरस हो गए, अब मैं किसी और का उद्धार करने के लिए जा रही हूँ। तब माता लक्ष्मी बोली कि हे भक्त, मैं जाते जाते तुम्हें एक वर देना चाहती हूँ, तुम कोई वर मांग लो। तो सेठ जी माता लक्ष्मी से बोले कि हे माता लक्ष्मी, मैं अपने बेटा बहू और पत्नी से पूछकर बताऊंगा। तो माता लक्ष्मी बोली कि भक्त, कल मैं इसी समय दोबारा फिर आऊंगी, तब तक तू अपने बेटा बहू और पत्नी से पूछ कर के रख ले।
दूसरे दिन सुबह सेठ जी जब सोकर उठे तो उन्हें अपने स्वप्न वाली बात याद आई। उन्होंने अपने बेटा बहुओं और पत्नी से कहा। तब बड़े बेटे की बहू बोली कि पिताजी, आप खूब सारा अनाज मांग लीजिए जिससे खाने पीने में कभी कमी न आए। तब छोटे बेटे की बहू बोली कि पिताजी, खूब सारे अनाज मांगेंगे तो उसमें कीड़े लग जाएंगे, आप तो हीरे मोती सोने चांदी के कलश मांग लीजिए, हम उन्हें बेचकर अपना घर चला लेंगे। तब सेठ जी ने अपनी पत्नी से पूछा तो सेठानी बड़ी ही समझदार थी, उसने पूरी उम्र गुजारी थी। तब वह बोली कि अगर लक्ष्मी जी ही चली जाएंगी तो अन्न के गोदाम और हीरे मोती सोने चांदी भी नहीं रहेंगे। तब वह अपने पति से बोली कि हे स्वामी, आप माता लक्ष्मी से कहना कि हे माता लक्ष्मी, हे देवी स्वरूपा, अगर आप जाना चाहती हैं तो चले जाइए, लेकिन मुझे ऐसी सामर्थ्य दे जाइए ताकि मैं साधु संतों की सेवा कर सकूं, घर में आए अतिथि का सत्कार कर सकूं, गरीबों की मदद कर सकूं, हरि कीर्तन करा सकूं, भागवत रामायण करवा सकूं, गरीब लड़कियों के शादी विवाह करवा सकूं, कुएं तालाब अस्पताल गरीबों के लिए अनाथ आश्रम खुलवा सकूं। हे स्वामी, आप बस माता लक्ष्मी से यही बोल देना। फिर दूसरी रात्रि को माता लक्ष्मी पुनः अर्धरात्रि को सेठ जी के स्वप्न में आई और बोली कि भक्त वरदान मांग, मैं तुझे वर देना चाहती हूँ। तब सेठ जी ने माता लक्ष्मी को वही बोला जो सेठानी ने बोलने को कहा था। तब माता लक्ष्मी सेठ जी से बोली कि हे भक्त, तूने मेरा मन जीत लिया। जहाँ हरि कीर्तन होते हैं वहाँ तो नारायण का वास होता है, और जहाँ नारायण का वास होता है वहाँ तो लक्ष्मी जी रहती है। इस तरह सेठानी की सूझबूझ ने घर की लक्ष्मी को हमेशा हमेशा के लिए अपने घर में ही रोक लिया। तो हे माता लक्ष्मी, जैसे आप सेठ जी से प्रसन्न हुई वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुक्कारा भरने वाले के ऊपर। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक सेठ सेठानी अपने पांच बेटा बहुओं के साथ रहते थे। चार बहुएं बहुत अमीर घर से थी, जिनके परिवार में माता पिता, भाई बहन, भौजाई सभी थे। चारों बहुएं हर बार त्योहार को अपने मायके जाती थी और वहां से उपहार में बहुत सारा सामान लाती थी। परंतु पांचवी बहू बहुत गरीब थी। उसके माता पिता बचपन में ही गुजर गए थे, भाई बहन उसका कोई था नहीं। उसके दूर के रिश्ते के मामा ने ही उसे पाल पोस कर बड़ा किया था और उन्होंने ही उसका विवाह किया था।
समझा जाना चाहिए कि वह एक तरह से अनाथ थी। उसका कोई ऐसा रिश्तेदार नहीं था जो उसे वार त्योहार पर मायके में बुलाता। उसने कभी मायके के सुख का अनुभव भी नहीं किया। जब भी कोई वार त्योहार आता तो चारों बहुएं मायके चली जाती और आठ आठ दस दस दिन तक वहां रहकर आती और पांचवी बहू को घर पर अकेले ही सारा काम करना पड़ता था। सास ससुर का, घर का, बाहर का, गाय भैंसों का, सबका काम वो अकेले ही संभालती थी। उसके अलावा जब वे जिठानियाँ अपने मायके से उपहार लेकर के आती तो वे अपना सामान पांचवी बहू को दिखा दिखा कर चिढ़ाती और ताने मारती कि अरे तेरा भी मायके होता तो तू भी मायके जाती और हमारे जैसे महंगे महंगे तोहफे उपहार में लाती। पांचवी बहू यह देखकर और भी ज़्यादा दुखी हो जाती। वह मनी मन सोचती कि उसकी किस्मत कितनी खराब है कि मेरा कोई आगे पीछे नहीं जो मुझे भी दो दिन घर बुलाए, मेरा भी आओ भगत करे, मुझे भी महंगे महंगे तोहफे उपहार में दे। वह मनी मन कहती कि हे भगवान, मेरा भी कोई भाई होता। तब एक दिन जब पांचवी बहू सुबह सुबह पनघट पर पानी भरने गई तो वहां बैठकर दुखी हो रही थी और रो रही थी। उसे दुखी देखकर बृहस्पति भगवान को उसके ऊपर दया आई। तब बृहस्पति भगवान वहां एक ब्राह्मण के वेश में प्रकट हुए और उससे पूछा कि बेटी तुम क्यों रो रही हो? तब पांचवी बहू रोती जाए और अपना सारा दुखड़ा ब्राह्मण को सुनाती जाए। पांचवी बहू ब्राह्मण से बोली कि हे ब्राह्मण देव, मैं बहुत बदनसीब हूँ, मेरे माता पिता नहीं, मेरे कोई भाई बहन नहीं कि कोई मुझे अपने घर दो दिन के लिए बुलाए। तब बृहस्पति देव भगवान ने उसे साक्षात दर्शन दिए और कहा कि बहन, आज से मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ। पांचवी बहू उनके चरणों में गिर पड़ी और बोली कि कोई भगवान भी भाई होते हैं और मेरे सास ससुर को तो मालूम है कि मेरा कोई भाई नहीं। तब बृहस्पति देव भगवान बोले कि तुम अपने सास ससुर से कहना कि यह मेरा मुंह भोला भाई है जो बचपन में मुझसे बिछड़ गया था, आज ही मुझे पनघट पर मिला है। वह मुझे शाम को सात बजे अपने घर लिवाने के लिए लेने आएगा। जब पांचवी बहू ने यह सुना तो उसे बहुत खुशी हुई और वह भगवान के चरणों में गिरकर रोने लगी।
तब बृहस्पति देव भगवान ने उसे गले से लगाया और कहा कि बहन, आज से ही मैं तेरा बड़ा भाई हूँ, अब तुम खुशी खुशी घर जाओ। पांचवी बहू खुशी खुशी घर आई और आते ही अपने सास ससुर और पति से बोली कि आज मेरा मुंह बोला बिछड़ा भाई मुझे पनघट पर मिला था, वह मुझे सात बजे लिवाने आएगा। सास ससुर को और उसके पति को महान आश्चर्य हुआ। उन्होंने कहा कि तेरा भाई कब कैसे अचानक से आ गया। फिर ससुर ने कहा कि कोई बात नहीं, शाम को वह सात बजे आ रहा है, हम सब उसे देख लेंगे। फिर ठीक शाम को सात बजे पांचवी बहू का भाई आया और अपनी बहन को कुछ दिनों के लिए घर ले गया। तब बृहस्पति देव भगवान और उनकी पत्नी ने जो मनुष्य वेश धारण किए हुए थे, उन्होंने अपनी बहन का खूब आव भगत किया, खूब खातिरदारी करी। आठ दस दिन पंख लगा कर के उड़ गए। फिर एक दिन पांचवी बहू का पति अपनी पत्नी को लेने पहुंच गया। तब बहन बृहस्पति देव भगवान से बोली कि भाई, अब मुझे विदा कर दो, मेरा पति मुझे लेने आया है। बृहस्पति देव भगवान और उनकी पत्नी जो मनुष्य वेश में थे, उन्होंने अपनी मुंह बोली बहन को खूब सारा सोना चांदी, कपड़े, बर्तन उपहार में दिए। तब बृहस्पति देव भगवान ने अपनी बहन से कहा कि बहन, जब तुम विदा होकर के जाओ तो अपनी भाभी के गले लगकर खूब रोना, और जब तुम्हारी भाभी तुमसे रोने का कारण पूछे तो तुम उनसे कहना कि मुझे आप अपना नौलखा हार दे दो। उसके बाद बृहस्पति देव भगवान की पत्नी ने अपनी ननद से कहा कि बाईसा, जब आप विदा होकर जाने लगो तो अपने भाई के गले लगकर खूब रोना। जब आपका भाई आपसे रोने का कारण पूछे तो आप उनसे कहना कि मुझे आप अपना सोने का मुकुट दे दीजिए। तब पांचवी बहू ने ऐसा ही किया। जब वह विदा होकर जाने लगी तो वह अपने भाई भौजाई के गले लगकर खूब रोने लगी। तब बृहस्पति देव भगवान और उनकी पत्नी ने अपनी बहन से रोने का कारण पूछा। तब पांचवी बहू बोली कि भाई, मुझे आपका मुकुट और भाभी मुझे आपका नौलखा हार चाहिए, ताकि मैं उन्हें देख देख कर खुश होती रहूं और उन्हें देख कर मुझे ऐसा लगे कि मेरे भाई भौजाई अभी भी मेरे साथ है। तब बृहस्पति देव भगवान ने अपना मुकुट उतार कर के दे दिया और उनकी पत्नी ने अपना नौलखा हार उतार करके पांचवी बहू को दे दिया।
तब बृहस्पति देव भगवान और उनकी पत्नी दोनों ही समझ गए कि यह सब कुछ किया हुआ उनका ही था। जब पांचवी बहू खूब सारा धन दौलत लेकर घर आई तो सभी आश्चर्यचकित रह गए। सोना, चांदी, कपड़े, गहने और कीमती उपहारों से पांचवी बहू का कमरा भर गया। अब तो हर कोई पांचवी बहू की भी इज्जत करने लगा। सभी जिठानियों ने और सास ससुर ने इतना सामान पहले कभी नहीं देखा था। इस तरह अब पांचवी बहू के दिन भी खुशी खुशी व्यतीत होने लगे। पांचवी बहू घर का अब कोई कामकाज नहीं करती थी। वो पूरे समय अपने कमरे में ही रहती थी। बड़ी चारों बहुओं को यह देखकर बहुत क्रोध आने लगा। उन्होंने अपने सास ससुर को पांचवी बहू की शिकायत लगाई कि आजकल वह घर का कोई कामकाज नहीं करती। तब सास ससुर ने भी पांचवी बहू की ही भीड़ बोली। सास ससुर बोले कि वो इतने बरस तक घर का कामकाज कर रही थी, अब कुछ बरस तुम भी कर लो। तब एक दिन चारों जिठानियों ने एक योजना बनाई कि पांचवी बहू के कमरे में जाकर के देखना चाहिए कि वह सारा सारा दिन अकेली कमरे में क्या करती है। तब एक दिन पांचवी बहू छत पर कपड़े सुखा रही थी। तब चारों जिठानियां पांचवी बहू के कमरे में गई तो उन्होंने देखा कि कमरे में एक अलमारी में सोने का मुकुट और नौलखा हार पड़ा था, जिसकी वह पूजा करती थी। बड़ी जिठानियों ने उस नौलखा हार और मुकुट को चोरी कर लिया। वे मनी मन सोचने लगी कि अब कैसे पूजा करेगी, अब तो इसे कमरे में से बाहर आना ही पड़ेगा। लेकिन जैसा चारों जिठानियों ने सोचा था ऐसा नहीं हुआ। छोटी बहू तो अब भी कमरे में ही रहती थी और कमरे से बाहर ही नहीं आती थी, और न ही उसने हार और मुकुट चोरी की बात घर में फैलाई। अब तो चारों जिठानियों को और भी आश्चर्य हुआ। तब एक दिन चारों जिठानियां छोटी बहू के कमरे में गई तो उन्होंने देखा कमरे की हर खूंटी पर नौलखा हार लटक रहा था और पंद्रह बीस सोने के मुकुट रखे थे। तब चारों जिठानियों ने छोटी बहू से इसका कारण पूछा। तब छोटी बहू ने कहा कि मेरे ऊपर तो बृहस्पति देव भगवान की कृपा हुई है, मेरा कोई भाई नहीं, कोई भौजाई नहीं, मेरे तो बृहस्पति देव भगवान और उनकी पत्नी ही मेरे भाई भौजाई हैं।
यह सब उन्हीं की कृपा है। हे बृहस्पति देव भगवान, जैसे आपने पांचवी बहू के ऊपर प्रसन्न हुए वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुक्कारा भरने वाले के ऊपर, सबका घर धन धान्य से भर देना। गुरुवार की कहानी। एक बार एक गांव में एक ननद भौजाई रहती थी। तब एक बार ननद अपने मायके में आई हुई थी, तो वह पनघट पर पानी भरने गई। तो वहां उसने देखा कि गांव की कुछ औरतें केले के पेड़ की पूजा कर रही थी और कथा कहानियां सुन रही थी। तो ननद ने गांव की औरतों से पूछा कि आप यह क्या कर रहे हो, ऐसा करने से क्या फल मिलता है? तब गांव की औरतें बोली कि बेटी, हम सबने आज गुरुवार का व्रत रखा है, इसलिए हम केले के पेड़ की पूजा कर रहे हैं और बृहस्पति भगवान और माता लक्ष्मी का पूजन कर रहे हैं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है, निसंतानों को संतान सुख मिलता है, घर में धन धान्य के भंडार भरते हैं, बिछड़ों का मिलन होता है, कुंवारे लड़के लड़कियों का शीघ्र विवाह होता है। तब ननद बोली कि मुझे भी इस व्रत की पूरी विधि बताओ, मैं भी यह व्रत करना चाहती हूँ, मेरे भी कोई संतान नहीं है, इस व्रत को करने से मुझे भी संतान सुख की प्राप्ति होगी। तब उन औरतों में से एक औरत बोली कि बेटी जरूर करो, इस व्रत को करने से तुम्हें संतान सुख जरूर मिलेगा। बेटी गुरुवार के व्रत के दिन पीला खाते हैं, पीला ही पहनते हैं, चने की दाल का बना हुआ भोजन खाते हैं, पीले पुष्पों से भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, पीले पुष्प और पीले चंदन से बृहस्पति भगवान की पूजा करते हैं, केले की पेड़ की पूजा करते हैं, ग्यारह या इक्कीस गुरुवार के व्रत का संकल्प लेते हैं। जब मनोकामना पूरी हो जाए तो व्रत का उद्यापन करते हैं। इस तरह बेटी उद्यापन करने के बाद ही व्रत का फल मिलता है। इस तरह ननद ने वहीं बैठकर उस दिन बृहस्पति भगवान की कहानी सुनी, चने की दाल और गुड़ का प्रसाद लिया और पानी भरकर घर आई। तब भाभी अपनी ननद से बोली कि भाई साहब, आज आपको पनघट से पानी लेकर आने में बहुत देर लग गई। तब ननद अपनी भाभी से बोली कि भाभी, पनघट पर बहुत सी औरतें बृहस्पतिवार के व्रत की कहानी सुन रही थी, केले के पेड़ की पूजा कर रही थी। भाभी, मैंने भी वहीं बैठकर बृहस्पति भगवान की पूजा करी, केले के पेड़ की पूजा करी और व्रत करने का संकल्प लिया। भाभी, वे गांव की औरतें कह रही थी कि बृहस्पतिवार का व्रत करने से घर में अन्न धन के भंडार भरते हैं, संतानहीनों को संतान सुख मिलता है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, बिछड़ों का मिलन होता है।
इसलिए भाभी मैंने भी यह व्रत करने का संकल्प लिया, मेरे भी कोई संतान नहीं है। तब भाभी बोली कि बाईसा मैं भी यह व्रत करूंगी, आपके भाई को भी शहर में कमाने गए हुए छह महीने हो गए हैं, कोई चिट्ठी संदेश अभी तक नहीं आया, पता नहीं उन्हें नौकरी मिली भी है या नहीं। तब दोनों ननद भाभी ने उसी दिन से व्रत का संकल्प लिया, कहानी सुनी, केले के पेड़ की पूजा करी। पूजा करने के बाद ननद अपनी भाभी से बोली कि भाभी मुझे आज ही ससुराल जाना होगा। गांव की औरतें कह रही थी कि व्रत में खुद के घर का ही भोजन खाना चाहिए, नहीं तो व्रत का फल नहीं मिलता। तो भाभी तुमने भी भाई के लिए व्रत रखा है, इसलिए आप बुरा मत मानना। उसके बाद ननद वापस अपने घर चली गई। भगवान बृहस्पति देव हम दोनों ननद भाभी की मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। इस तरह ननद ससुराल वापस आ गई और वे दोनों व्रत करने लगी। ग्यारह गुरुवार के व्रत करते ही ननद को गर्भ ठहर गया। उधर भाभी के पास भी चिट्ठी आ गई जिसमें लिखा था कि मुझे बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है, मैं बहुत जल्दी बहुत सा धन कमा कर के लौट आऊँगा। दोनों ननद भाभी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। इक्कीसवें गुरुवार को भाई घर आ गया। वह बहुत सारा धन कमा कर के लाया था। उसने आते ही अपनी पत्नी से पूछा कि मेरी बहन कैसी है? तो पत्नी ने कहा कि तुम्हारी बहन बहुत खुश है और वह पेट से है, उसे भी बच्चा होने वाला है। तो पति ने कहा कि कल मैं अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल जाऊंगा। तो पत्नी ने कहा कि जरूर जाना, तुम तुम्हारी बहन गर्भवती है तो तुम उसके लिए घी, बादाम, गिरी आदि ले जाना और बच्चे के लिए गर्म कपड़े ले जाना। दूसरे दिन पति सारा सामान लेकर अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल उसके गांव की ओर चल दिया। चलते चलते वह एक जंगल में पहुंचा। तभी रास्ते में एक शेर मिला। शेर ने भाई से कहा कि अरे मैं तुझे खाऊंगा। तो भाई ने कहा कि मैं अपनी बहन से मिलने जा रहा हूँ, मेरी बहन गर्भवती है, जब मैं उससे मिलकर वापस लौटूं तो आप मुझे खा जाना, मेरी बहन को यह सामान भी पकड़ाना है। शेर बोला कि मुझे मनुष्य जाति पर विश्वास नहीं है। तो भाई बोला कि अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो तो तुम भी मेरे साथ चल सकते हो। तो शेर बोला कि यही ठीक रहेगा। उसके बाद शेर ने एक नाग का रूप बनाया और भाई के थैले में जाकर के बैठ गया। इस तरह शेर नाग का रूप लेकर भाई के थैले में बैठ गया। भाई बहन के घर की ओर चल दिया। उसके बाद भाई बहन के घर पहुंचा। बहन अपने भाई को देखकर बहुत खुश हुई। वह अपने भाई के लिए घी के चावल, पूड़ी, सब्जी बनाई और भाई को भोजन कराया।
भोजन करने के बाद भाई अपनी बहन से बोला कि बहन, अब मुझे वापस घर जाना है। बहन ने कहा कि भाई, अभी तो आया और अभी चला जाएगा, अभी तो तेरे जीजाजी भी नहीं आए, तू अपने जीजाजी से मिलकर के जाना। तो भाई ने कहा कि नहीं बहन, मैंने किसी को वचन दिया है, इसलिए मुझे आज वापस जाना ही होगा। भाई को तो खुद की मौत दिखाई दे रही थी। तब बहन बोली कि भाई, भाभी ने मेरे लिए थैले में क्या क्या सामान भेजा है, वो तो तुम मुझे देते जाओ, क्या तुम सामान भी वापस ले जाओगे? भाई तो हड़बड़ी में सब भूल गया, उसे समझ ही नहीं आया कि क्या करूं। कि तभी बहन ने भाई के हाथ से थैला छीन लिया। बहन थैले में से सामान निकालने लगी। थैले में से घी, बादाम, गिरी, अजवाइन, सौंठ और बच्चे के गर्म कपड़े निकले और अंत में एक जेवर का डब्बा निकला। बहन ने जेवर का डब्बा खोल कर के देखा तो उसमें से सोने का बहुत सुंदर हार निकला। बहन अपने भाई से बोली कि भाई, यह सोने का हार क्या तू मेरे लिए शहर से लेकर आया? बहुत ही सुंदर हार है। भाई के हाथ पैर कांप रहे थे, जुबान लड़खड़ा रही थी। थैला पूरा खाली हो गया लेकिन सांप नहीं निकला। भाई सोचने लगा कि सांप कहाँ गया। फिर बहन ने कहा कि ले भाई तेरा थैला, अब तू जा। तब भाई अपनी बहन से बोला कि बहन, तू सच कह रही थी, एक रात मुझे रुकना चाहिए और जीजाजी से भी तो मिलना है, मैं कौन सा रोज रोज आता हूँ। तब बहन बोली कि लेकिन तूने तो किसी को वचन दिया है, अब तेरे उस वचन का क्या होगा? भाई ने कहा कि कोई बात नहीं बहन, वचन तो दिया था लेकिन मैं कौन सा रोज रोज आता हूँ, जीजाजी से मिलने के बाद ही घर जाऊंगा। इस तरह भाई बहन के घर ही रुक गया। अब भाई अपनी बहन के पूरे घर में इधर उधर घूमकर सांप को ढूंढने लगा, लेकिन उसे सांप कहीं नहीं मिला। रात्रि में जीजाजी घर आए, सबने मिलकर भोजन खाया और खूब बातें करी। इसके बाद रात्रि में सभी सो गए। अर्धरात्रि को बृहस्पति भगवान ने भाई को दर्शन दिए और कहा कि हे भक्त, मैं तेरी परीक्षा ले रहा था कि तू मरने से डरता है या नहीं। हे वत्स, वह शेर और वह सांप भी मैं ही था। सांप की जगह सोने का हार भी मैंने ही रखा था। दूसरे दिन भाई जब सोकर उठा तो उसने अपने स्वप्न वाली बात अपनी बहन को बताई और साथ ही रास्ते में घटित घटना भी सुनाई। तब बहन अपने भाई से बोली कि हे भाई, बृहस्पति भगवान के व्रत का चमत्कार तो हमने तो पहले ही देख लिया था और आज तुझे भी दिखाई दे गया।
हे बृहस्पति भगवान, जैसा सुख आपने बहन को और भाई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने वैशाख मास में केले के पेड़ को सींचने की व्रत कथा सुनी। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी और आपको इन कथाओं को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।